दूरी क्या होती है? चाल किसे कहते हैं? समय, दूरी और चाल में आपस में क्या संबंध है? जब कोई रेलगाड़ी किसी प्लेटफॉर्म को पार करती है तो वो कितनी दूरी चलती है? और जब कोई रेलगाड़ी किसी खंभे को पार करती है तो वो कितनी दूरी तय करती है? इन्हीं विषयों पर हम इस video main बात करेंगे। तो चलिए चलते हैं। Time speed And distance. तो सबसे पहले हम दूरी पर बात कर लेते हैं कि दूरी या distance किसको कहते हैं। तो निश्चित समय अंतराल में वस्तु द्वारा तय किए गए मार्ग की लंबाई को दूरी कहते हैं, यानी कि डेफिनेट time. वो एक सेकंड हो सकता है, वो आ, कुछ मिनट हो सकते हैं या एक घंटा हो सकता है। तो उस तय समय में वस्तु द्वारा जो चली गई, आ, जो वस्तु द्वारा तय किया गया मार्ग है उसकी लंबाई को दूरी कहते हैं, यानी कि समय जो है निश्चित होता है। अब आते हैं चाल या speed. तो किसी वस्तु द्वारा एक सेकंड में चली गई दूरी को चाल कहते हैं, यानी कि समय निश्चित है एक सेकंड में। अब बात करेंगे हम इनके आपसी संबंधों की। तो दूरी, समय और चाल में क्या संबंध है? Relation between time, speed and distance. तो इनके संबंधों को जिस फॉर्मूले से, जिस सूत्र से दर्शाया जाता है वह है speed is equal to distance upon time, या चाल बराबर दूरी बटे समय हम इसको कहते हैं। तो यानी कि चाल हमारी कैसे निकलेगी? जब हमारे पास दूरी और समय दिया हुआ होगा, नोन है, अगर हमारे पास distance और time अगर नोन है तो हम चाल को फाइंड कर सकते हैं। इसी तरह से हम समय को कैसे निकालेंगे? यदि हमारे पास दूरी और चाल दी हुई है तो समय बराबर दूरी बटे चाल, तो समय निकल जाएगा। या अगर हमारे पास समय और चाल दी हुई है तो हम दूरी कैसे निकालेंगे? दूरी बराबर समय गुणा गए चाल। ठीक है। अब इसमें एक और तरह के क्वेश्चंस आते हैं कि औसत चाल यानी कि एवरेज वेलोसिटी कैसे निकालेंगे। यदि कोई वस्तु या व्यक्ति किसी किसी निश्चित दूरी को v1 kilometre प्रति घंटा की चाल से तय करता है और उसी दूरी को v2 kilometre प्रति घंटा की चाल से तय करता है, यानी कि पहले पहले उसकी चाल कितनी है v1 kilometre, और उसी दूरी को जब वो दूसरे उसमें चलता है तो चाल होती है उसकी v2 kilometre प्रति घंटा की चाल से। तो पूरी यात्रा के दौरान उसकी औसत चाल क्या होगी, एवरेज speed क्या होगी? तो उसके लिए सूत्र होता है हमारे पास टू इंटू we one, यानी कि जो पहली speed है उसकी, पहली चाल है, इंटू we to या गुणा गए we to दूसरी चाल, बटे v one plus V two, यानी कि दोनों चालों का योग। तो इस तरह से हम इसमें औसत चाल निकाल लेते हैं। अब इसमें महत्वपूर्ण बात जो आती है कि इस तरह के प्रश्नों में चाल कभी मीटर प्रति सेकंड में दी हुई होती है और कभी किलोमीटर प्रति घंटा में दी हुई होती है। तो अगर माना हमारे पास मीटर प्रति सेकंड में चाल दी हुई है तो हम उसको किलोमीटर प्रति घंटा में कैसे बदलेंगे? तो अगर मान लिया जाए चाल हमारे पास मीटर प्रति सेकंड में है तो किलोमीटर प्रति घंटा में बदलने के लिए उसको अट्ठारह बटे पाँच से गुणा कर देते हैं। इसी तरह से मान लिया जाए कि हमारे पास चाल किलोमीटर प्रति घंटा में दी हुई है तो मीटर प्रति सेकंड में बदलने के लिए उसको पाँच बटे अठारह से गुणा कर देते हैं। इसको हम यहाँ पर समझ लेते हैं कि मान लिया कि किसी व्यक्ति की चाल 45 किलोमीटर प्रति घंटा है, तो इसको अगर हमें मीटर प्रति सेकंड में बदलना है तो 45 किलोमीटर प्रति घंटा को पाँच बटे अठारह से गुणा कर देंगे, तो ये आ गया हमारा बारह दशमलव पाँच मीटर प्रति सेकंड। तो इस तरह से हमने किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर प्रति सेकंड में बदल दिया। अब अगर मान लीजिए मीटर प्रति सेकंड में हमारे पास चाल है तो हमको किलोमीटर प्रति घंटा में बदलने के लिए क्या करना पड़ेगा, उसको अठारह बटे पाँच यानी कि इसका जो रिवर्स है वो करेंगे, रिवर्स प्रोसेस। ठीक है, तो उम्मीद है क्लियर हुआ होगा। अब इसमें जो दूसरे टाइप के प्रश्न आते हैं वो होते हैं कि दो वस्तुओं की चाल क्रमशः ए किलोमीटर प्रति घंटा और बी किलोमीटर प्रति घंटा है, तो सापेक्ष चाल कैसे निकलेगी, सापेक्ष चाल निकालने के लिए क्या करेंगे? तो इसमें ये देखना पड़ता है कि मान लिया कि वो विपरीत दिशा में अगर चल रहे हैं, यानी कि एक दूसरे के विपरीत दिशा में चल रहे हैं, तो सापेक्ष चाल होगी ए प्लस बी, यानी कि दोनों की चाल जुड़ जाएगी। और अगर समान दिशा में चल रहे हैं तो चाल हो जाएगी ए माइनस बी, या अगर बी ज्यादा है तो बी माइनस ए हो जाएगी। तो इन दोनों में डिफरेंस है, ये थोड़ा सा ध्यान देने वाली बात है कि विपरीत दिशा में गतिमान होने पर सापेक्ष चाल ए प्लस बी, यानी कि एक दूसरे के अगर विपरीत चल रहे हैं तो दोनों की चाल जुड़ जाती है, और एक दूसरे के अगर सापेक्ष चल रहे हैं, एक ही दिशा में चल रहे हैं, तो एक की जिसकी चाल ज्यादा होगी उसमें से कम वाली घट जाएगी। अब रेलगाड़ी से संबंधित जो महत्वपूर्ण प्रश्न आते हैं इसमें कि माना कि एल मीटर लंबी रेलगाड़ी किसी पी मीटर प्लेटफॉर्म को पार करती है, तो रेलगाड़ी द्वारा कुल चली गई दूरी कितनी होगी? तो एल प्लस पी मीटर होगी। मान लिया कि ये रेल है, ये ब्लू कलर की, और ये ब्राउन कलर का प्लेटफॉर्म है, तो ये रेल अगर इस प्लेटफॉर्म को पार करेगी तो ये रेल का अगले वाला हिस्सा इस प्लेटफॉर्म को टच करते हुए इधर से ऐसे निकलेगा और आखिरी हिस्सा जो है इसको ऐसे निकलेगा। तो ये क्या होता है कि प्लेटफॉर्म की जो लंबाई है और रेल की लंबाई आपस में जुड़ जाती है।
और अगर हम दूसरी तरफ बात करें कि मान लिया जाए कि एल मीटर लंबी रेलगाड़ी किसी खंबे या आदमी को पार करती है तो कितनी दूरी चलेगी। तो इसमें मान लीजिए ये खंबा है और ये रेलगाड़ी है और ये इसको पार करती है, तो खंबे की जो लंबाई है वो नेग्लिजिबल है। तो it means कि ये जो रेलगाड़ी है ये अपनी ही लंबाई के बराबर इसको पार करती है। तो इस केस में जब कोई एल मीटर लंबी रेलगाड़ी किसी खंबे या आदमी को पार करती है तो रेल द्वारा चली गई दूरी बराबर रेलगाड़ी की लंबाई होगी। तो ये इसमें ध्यान देने वाली बात है और इसी तरह के प्रश्न इसमें आते हैं। तो उम्मीद है आपने इसको समझा होगा। धन्यवाद।